Welcome to Unique Web School. इस वीडियो में हम लोग Active Matrimonial CMS script को इंस्टॉल करके आपको दिखाएंगे, ठीक है। अगर आप लोग matrimonial site क्रिएट करना चाहते हो तो ये जो वीडियो है इसको आपको लिए, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो में हम लोग ये जो स्क्रिप्ट है इसको इंस्टॉल करेंगे जो आप लोग स्क्रीन में देख सकते हो, ठीक है। ये अगर आप लोग कैटकोर में आते हो तो Active Matrimonial CMS लिखकर अगर सर्च करते हो तो ये जो स्क्रिप्ट है वो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो रेगुलर प्राइस है वो आप लोग देख सकते हो फोर्टी नाइन डॉलर है, लेकिन अभी इसका ऑफर चल रहा है इसलिए यहाँ पर ट्वेंटी फोर डॉलर दिख रहा है, ठीक है। अभी इसका ऑफर चल रहा है, कितने दिन ये ऑफर रहेगा आप मुझे नहीं पता। इसका ऑफर खत्म होने के बाद आपको फोर्टी नाइन डॉलर में इसको परचेस करना होगा, ठीक है। और इसका एक्सटर्नल लाइसेंस भी है, आप लोग देख सकते हो फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव डॉलर है। और इसका सेल है आप लोग देख सकते हो one thousand six hundred twenty nine sale हो चुका है ऑलरेडी, ठीक है। और इसका जो स्क्रीनशॉट है यहाँ पर अगर क्लिक करते हो तो इसके स्क्रीनशॉट वगैरह आप लोग देख सकते हो, इस तरह का कॉन्टैक्ट पेज है। और यहाँ पर अगर जाते हो तो एक्टिव मेंबर का प्रोफाइल इस तरह का एडिट करने का ऑप्शन मिलेगा। और यहाँ पर देख सकते हो इस तरह का प्रोफाइल है। और यहाँ पर अगर जाते हो यहाँ पर आप लोग प्लान सेट कर सकते हो, डिफॉल्ट ब्रॉन्ज सिल्वर, आप लोग कुछ भी प्लान यहाँ पर लगा के आपका प्राइस सेट करके इनकम कर सकते हो इस वेबसाइट से। और यहाँ पर देख सकते हो फाइनली आस्क क्वेश्चन ओके, और इस तरह का आपका होम पेज होगा। और यहाँ पर लॉगिन पेज, आप लोग स्क्रीनशॉट ना देखकर यहाँ पर अगर लाइव प्रीव्यू में क्लिक करते हो तो इसका जो लाइव प्रीव्यू है वो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। और इसका जो देख सकते हो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन वगैरह, यहाँ पर अभी वर्जन है थ्री पॉइंट सेवन है, ओके। और ये जो स्क्रिप्ट है इसका बहुत सारा एडॉन आप लोगों को मिल जाएगा, इस एडॉन को आप लोगों को बाहर से परचेस करना होगा, ठीक है। और यहाँ पर देख सकते हो इसका जो फीचर वगैरह है वो कैसा है वो यहाँ पर आप लोग खुद ही देख लीजिएगा। तो हम लोग इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हैं वो हम लोग यहाँ पर देखते हैं। चलिए, तो इंस्टॉल करने के लिए आपको सबसे पहले इसको डाउनलोड करना होगा बाय करने के बाद। तो मैं इसको ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हूँ। तो डाउनलोड करने के बाद आपको इस तरह का फाइल दिखेगा, इस तरह का Active Matrimonial CMS। तो इसको क्या करना है, इसको आपको अनजिप करना है, ठीक है। तो मैं इसको अनजिप करता हूँ, यहाँ पर राइट बटन क्लिक करूँगा और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल में क्लिक करूँगा। और यहाँ पर अगर मैं ओके में क्लिक करता हूँ तो मेरा जो फाइल है वो यहाँ पर अनजिप हो जाएगा, ठीक है।
यहाँ पर हमारा डेमो ओपन हो चुका है इस तरह का। तो ये हम लोग क्लोज करते हैं क्योंकि हम लोगों को डेमो देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग खुद ही देख लीजिएगा बाई करने से पहले, ठीक है। तो अनजिप हो चुका है, तो इसके अंदर आपको जाना है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो डॉक्यूमेंट नाम का फाइल होगा। डॉक्यूमेंट फाइल में इसको किस तरह से इंस्टॉल करते हैं, किस तरह से सेटअप करते हैं वही दिखाएगा। आ, तो आपको ये डॉक्यूमेंट फाइल देखने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि आप लोग ये वीडियो देख रहे हो। मैं इस वीडियो में आपको इंस्टॉल करके प्रॉपरली दिखाऊंगा, ठीक है। और यहाँ पर इंस्टॉल डॉट जिप ये जो फाइल है इसको आपका जो सर्वर है उसमें अपलोड करना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग ये जो इंस्टॉल डॉट जिप है इसको हमारा सर्वर में अपलोड करते हैं। तो हम लोग हमारा जो सी पैनल है उसको ओपन करते हैं। अगर आपका जो सर्वर है उसको ओपन कीजिए। सर्वर ओपन करने के बाद आपका जो फाइल मैनेजर है उसमें जाना है, फाइल मैनेजर जाना है और आपका डोमेन को ओपन करना है। डोमेन को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर अपलोड बटन में क्लिक करना है और यहाँ पर अगर सिलेक्ट फाइल में क्लिक करते हो और आपका जो फाइल है उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर मेरा फाइल को यहाँ पर सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मेरा जो फाइल है वो यहाँ पर अपलोड हो चुका है, होना स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पर हम लोग अवॉइड करेंगे इसको अपलोड होने तक। उसके बाद हम लोग इसका जो नेक्स्ट प्रोसेस होगा वो हम लोग फॉलो करेंगे और आपको देखेंगे कैसे इसको इंस्टॉल करते हैं, ठीक है। तो हम लोग वेट करते हैं इसको अपलोड होने तक। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो हमारा हंड्रेड परसेंट अपलोड हो चुका है। तो हम लोग यहाँ पर गो बैक में जाते हैं यहाँ से, ठीक है। गो बैक में आने के बाद इंस्टॉल डॉट जिप इस फाइल को यहाँ पर हम लोग अनजिप करेंगे। तो अनजिप करने के लिए यहाँ पर राइट बटन क्लिक करेंगे, इसके अंदर माउस रखकर यहाँ पर राइट बटन क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट में क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक्सट्रैक्ट फाइल में अगर क्लिक करते हो तो यहाँ पर ये फाइल अनजिप हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग वेट करते हैं, देख सकते हो यहाँ पर सारा फाइल हमारा अनजिप हो चुका है। इसको क्लोज करते हैं, ठीक है। तो अभी आपको क्या करना है, आपका जो डोमेन है इसको ओपन करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर मेरा डोमेन को ओपन करता हूँ और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो यहाँ पर आ चुका है, Active Matrimonial CMS installation, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो कैटकॉन परसेस को database, database user, database password और डाटाबेस होस्ट, ये सब कुछ हम लोगों को लगेगा। तो हम लोग स्टार्ट इंस्टॉलेशन प्रोसेस में क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर दिया हूँ और यहाँ पर देख सकते हो हमारा पीएचपी वर्जन और सब कुछ यहाँ पर सही है। यहाँ पर गो टू नेक्स्ट स्टेप में क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम लोगों को हमारा जो परचेस कोड है उसको डालना है, ठीक है। तो मेरा परचेस कोड मैं यहाँ पर डाल दिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक कर देना है और यहाँ पर होस्ट नेम में यहाँ पर आपको देना है लोकल होस्ट, यहाँ पर database name, database user name और डाटाबेस पासवर्ड देना है, ठीक है। तो चलिए हम लोग इस बार database name, database user name और डाटाबेस पासवर्ड क्रिएट करते हैं। चलिए इस बार हम लोग डाटाबेस क्रिएट करते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रोसेस में जाएंगे, ठीक है। तो डाटाबेस क्रिएट करने के लिए हम लोग जाएंगे हमारे सी पैनल के अंदर, मेन सी पैनल के अंदर। उसके बाद हम लोग जाएंगे यहाँ पर देखेंगे डाटाबेस नाम का ऑप्शन हम लोग यहाँ पर फाइंड करेंगे। यहाँ पर देख सकते हो डाटाबेस नाम का ऑप्शन है और यहाँ पर आपको जाना है माई एसक्यूएल डाटाबेस, ठीक है। यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर आपको डाटाबेस क्रिएट करना है और उसके बाद डाटाबेस का जो यूज़र है वो भी क्रिएट करना है और डाटाबेस और यूज़र को दोनों को कनेक्ट कर देना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर क्रिएट न्यू डाटाबेस, यहाँ पर हम लोग डाटाबेस का नाम देंगे। हम लोग क्या नाम देंगे, हम लोग यहाँ पर Unique Web School यही नाम दे देते हैं, ठीक है। हमारा यूट्यूब चैनल का नाम देते हैं, आप लोग कुछ भी नाम यहाँ पर दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दे देता हूँ, ये हमारा डाटाबेस का नेम है। तो हम लोग क्या करेंगे, क्रिएट डाटाबेस यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ क्रिएट डाटाबेस में और यहाँ पर हमारा जो डाटाबेस है वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। इसको आप लोग सेव कर लीजिएगा। तो हम लोग गो बैक में जाएंगे और यहाँ पर डाटाबेस के लिए डाटाबेस यूज़र क्रिएट करेंगे, इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एडिट न्यू यूज़र, ठीक है। तो यहाँ पर यूज़र नेम है, आप लोग कुछ भी यहाँ पर यूज़र नेम दे सकते हो। मैं यहाँ पर नाम टाइप कर देता हूँ, यही नाम U S E R user दे देता हूँ, ये हमारा यूज़र नेम है। और इसके लिए हम लोगों को पासवर्ड क्रिएट करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर पासवर्ड और यहाँ पर अगेन पासवर्ड दोबारा से आपको टाइप करना है, ठीक है। तो हम लोग क्या करने वाले हैं, हम लोग पासवर्ड को जनरेट करेंगे, इसलिए यहाँ पर पासवर्ड जनरेटर में क्लिक करते हैं और ये जो पासवर्ड हम लोग को जनरेट करके दिया है इसको कॉपी करेंगे, यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पर हम लोग दे देते हैं, ठीक है। हमारा पासवर्ड को यहाँ पर सेव करते हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ पर I have copy में क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर यूज पासवर्ड में क्लिक करना है, तो आपका पासवर्ड यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर क्रिएट यूज़र में क्लिक करना है, यहाँ पर क्रिएट यूज़र यहाँ पर क्लिक करना है, तो आपका जो यूज़र है वो यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहा हमारा यूज़र। तो ये जो यूज़र है और हमारा जो डाटाबेस हम लोग क्रिएट किया है उसको कनेक्ट करना है, तो इसलिए हम लोग गो बैक में जाएंगे और यूज़र और डाटाबेस को कनेक्ट करेंगे। इसलिए हम लोग स्क्रॉल डाउन करते हैं और यहाँ पर एडेड यूज़र टू डाटाबेस यहाँ पर आपको दिखेगा, यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है। इसलिए हम लोग हमारा जो डाटा यूज़र है उसको सिलेक्ट करते हैं, उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस को सिलेक्ट कर देते हैं, ये हमारा डाटाबेस है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पर एडेड में क्लिक करना है, तो मैं यहाँ पर एडेड में क्लिक कर देता हूँ।
एडेड में क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑल में टिक मार देना है और यहाँ पर मैक्स चेंज में अगर आप लोग क्लिक कर देते हो तो ये आपका डाटाबेस और डाटाबेस यूज़र कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद ये जो यूज़र और डाटाबेस है इसको कॉपी करना है। यहाँ से हम लोग कॉपी कर लेते हैं, यहाँ पर कॉपी कर ले हैं और उसके बाद यहाँ पर हम लोग सेव करेंगे हमारा नोटपैड के अंदर, ठीक है। डाटाबेस क्रिएट करने के बाद हम लोग यहाँ पर डाटाबेस होस्ट में यहाँ पर लोकल होस्ट देते हैं। उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस नेम देते हैं, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर डाटाबेस नेम देते हैं, यहाँ पर हमारा डाटाबेस नेम, ओके। उसके बाद यहाँ पर डाटाबेस यूज़र नेम, ये रहा हमारा डाटाबेस यूज़र नेम और ये रहा हमारा पासवर्ड, यहाँ पर पासवर्ड देते हैं, ओके। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक करना है, तो मैं यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक करता हूँ और यहाँ पर इंपोर्ट एसक्यूएल, ठीक है। तो यहाँ पर इंपोर्ट एसक्यूएल में क्लिक करना है, यहाँ पर मैं क्लिक कर दिया हूँ और यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएगा। हमारा डाटाबेस कनेक्टेड सक्सेसफुली हो चुका है, यहाँ पर देख सकते हो ये इंपोर्ट होगा। हम लोग वेट करते हैं इसको इंपोर्ट होने तक। ओके, इंपोर्ट सक्सेसफुली हो गया है। Active matrimonial CMS setting, यहाँ पर आपका एडमिन के लिए यहाँ पर आपका नेम देना है, यहाँ पर फर्स्ट नेम देना है, ओके फर्स्ट नेम, यहाँ पर आपका लास्ट नेम, ओके। यहाँ पर आपका एडमिन ईमेल देना है और यहाँ पर एडमिन का जो पासवर्ड है वो देना है। तो मैं यही पासवर्ड यहाँ से कॉपी करके दे देता हूँ, आपका मन मतो आपको यहाँ पर पासवर्ड दीजिए। उसके बाद सिस्टम करेंसी, आपका जो भी करेंसी होगा वो आप लोग यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए। मैं यहाँ पर यूएस डॉलर ही रखता हूँ। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू बटन में क्लिक करता हूँ, तो यहाँ पर मैं क्लिक कर दिया। ओके, हमारा वेबसाइट यहाँ पर सेटिंग हो गया है। Congratulation, your installation process is successfully, please login and continue, ठीक है। तो हमारा जो स्क्रिप्ट है वो यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। अगर आप लोग यहाँ पर गो टू वेबसाइट में जाना चाहते हो यहाँ पर, तो आप लोग यहाँ पर जा सकते हो। यहाँ पर आपका जो वेबसाइट है वो इसी तरह का यहाँ पर ओपन हो जाएगा, ठीक है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो हमारा वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो चुका है, इस तरह का हमारा वेबसाइट है। तो ये जो सारा सिस्टम है, ये टेक्स्ट वगैरह है, ये आप लोग खुद ही चेंज कर सकते हो एडमिन एरिया में जाकर। अगर एडमिन एरिया में जाना चाहते हो तो यहाँ पर लॉगिन एडमिन पैनल में क्लिक करके आप लोग यहाँ पर एडमिन एरिया में जा सकते हो और यहाँ पर आपका ईमेल और यहाँ पर पासवर्ड देकर लॉगिन कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर हमारा एडमिन एरिया में लॉगिन हो चुका है और यहाँ पर इस साइड में जितने भी सेटिंग वगैरह है वो आप लोग कीजिए। अगर आप लोग ये सेटिंग वगैरह नहीं करना जानते हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं इसका सेटिंग वगैरह लेकर आपको वीडियो अपलोड करके दे दूंगा, ठीक है। तब तक इस वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारा जो unique web school YouTube channel है इसको सब्सक्राइब करके हमारा साथ बने रहिए। Thanks.